आज हम कक्षा दस्मी का साइन्स विशय में फस्ट एप्टर जिसका नाम है रासाइनिक अभिक्रियाएवा समीकरण उसका अध्यान करेंगे। आज की इस किलास में सभी छात्राओं का स्वागत है। हम जानते हैं कि हमारे दैनिक जीवन में सुभा से लेकर शाम तक बहुत सी क्रियाएं होती हैं, कुछ भौतिक होती हैं, कुछ रासाइनिक होती हैं। जैसे कि सांस लेते हैं, भोजन का पाचन, फलों का पकना, लोहे में जंग लगना, रासाइनिक परिवर्तन वह परिवर्तन है जो एक बार हो जाए, तो वापस पुनाय अपनी पूर्व अबस्था में नहीं जा सकता। रासाइनिक अभिक्रिया में रासाइनिक परिवर्तन होता है, जैसे हो सकता है उसका रंग में परिवर्तन हो रहा हो, गैस में परिवर्तन हो रहा हो, तापमार में भी परिवर्तन हो सकता है, कभी कम, कभी ज़्यादा थो सवस्था से, गैस सवस्था में भी आ सकते हैं, इस प उसको हम संकेतों वा सूत्रों के द्वारा समीकरण के रुप में लिखते हैं, उससे हम कहते हैं राजसायनिक समीकरण बहुती सरल उधारण है आपके सामने, mg प्लस o2 is equal to mgo यह जो magnesium है, यह तत्व है, धातू तत्व है, कक्षा नोमी में आपने बहुत सारे धातू और अधातू तत्वों के बारे में पढ़ा हम चाहते हैं कि आप कक्षा 9 की किताब में से कुछ तत्वों के नाम और उनके संकेत लिख लीजिए ताकि आपको आगे की इस किलास में पढ़ने में आसानी रहेगी देखिए आप यह mg प्लस o2 is equal to mgo यह तीर का निशान है, इस तीर के निशान के बाई ही और आप देखोगे, तो यह है अभी कारक और इसके जहाँ नोख है तीर की, वहाँ देखेंगे यह है उत्पाग और यह S, G, S, यह इनकी बहुतिक अवस्थाएं हैं जैसे ठोस अवस्था है, ठोस को इंग्लिश में बोलते हैं solid द्रव अवस्था, liquid, गैस अवस्था को गैसी बोलते हैं और किसी भी पधार्त का जली विलियन, एक्वस, उसको हम शाट में बोलेंगे AQ तो यहाँ पर इस समी करण में पधार्तों की भहतिक अवस्थाओं को शो करना भहतिक अवस्थाओं को दर्शाया भी जाता है जैसे मैगनेशियम यहां ठोस अवस्था में हैं O.S. oxygen, G, M.G.O. solid इस प्रकार हम समी करण में अभीकारक, उत्पात और उनकी भहतिक अवस्थाओं का भी अध्यन करते हैं रासायनिक अभीकिरिया में समी करण को लिखने के बाद समी करण के दोनों पक्ष अभिकारक पक्ष और उत्पाद पक्ष दोनों संतुलित होना चाहिए अक्षा नाइंत में आपने पड़ा है द्रब्मान सरक्षन के नीमा नुसार ना तो किसी पधार्थ का विनास होता है ना किसी पधार्थ का निर्मान किया जा सकता है अर्थात दोनों पक्षों में अभिकारग पक्ष और उत्पाद पक्ष दोनों में पर्माणों की संख्या बरावर होनी चाहिए यहां देखिए आप Mg प्लस O2 यह एक पक्ष हो गया और Mg हो यहां Mg के एक पर्माणों है आप गिनेंगे कैसे Mg है Mg के आगे पीछे कुछ भी नहीं लिखा इसका आर्थ है कि Mg का एक पर्माणों Oxygen के नीचे दो लिखे हुए हैं इसका आर्थ है Oxygen के दो पर्माणों इस पक्ष में Mg का एक पर्माणू और Oxygen का एक ही पर्माणू है अता यहां समीकरण संतुलित नहीं है ऐसे समीकरण को हम धाचा समीकरण भी कह सकते हैं इसके पश्याद हम इस समीकरण को हम बहुत सरल समीकरण है संतुलित करेंगे यह अनुमान से संतुलित कर सकते हैं जैसे यहां Oxygen 2 था तो हम यहां इस पक्ष में भी Oxygen के दो पर्माणू करना चाहते हैं तो हमने यहां 2 लिख दिया अब Magnesium यहां 2 पर्माणू हो गए अब यहां पर भी हमें 2 लिखना पड़ेगा इस प्रकार यह Hit and Trial विधी कहलाती है और अधिकतर समीकरण हम इसी विधी से संतुलित करते हैं अगला दूसरा समीकरण हम संतुलित करने का प्रयास करते हैं Fe, Fe लोहे का संकेत है Fe plus S2O is equal to Fe3O4 plus S2 यहां पर दोनों पक्ष में, अभिकारक पक्ष और उत्पाद पक्ष में Fe यहां पर एक है, एक पर्माणू है, यहां तीन है Hydrogen के यहां दो पर्माणू है, यहां Hydrogen के दो पर्माणू है, संतुलित है Oxygen का यहां एक पर्माणू है और यहां पर चार है अब इसको संतुलित करने के लिए हम थोड़ा सा प्रयास करते हैं, इसके लिए हम एक टेबल बनाएंगे, साइड में, एक रफ टेबल कह सकते हैं इसको, जिन जिन तत्वों ने भाग लिया है, उनको हम यहाँ पर रखेंगे, जैसे लोहा, एफी, हाइड्रोजन, आक्सिजन, अभिकारक पक्ष लिखेंगे, यहाँ, और उत्पात पक्ष लिखेंगे, अब हम यहाँ से गिनन आरम्ब करते हैं, इस पक्ष में, एफी का एक परमाणू हैं, तो हमने यहाँ अभिकारक में एक लिख दिया, इसी प्रकार, उत्पात पक्ष में, एफी के तीन परमाणू ह तो हमने यहां उत्पाद के नीचे 3 लिख दिया, इसके बाद हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के यहां 2 है, अभी कारक पक्ष में 2 आ गया, इस प्रकार उत्पाद पक्ष में भी हाइड्रोजन 2 है, अब चलते हैं ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का यहां 1 है और इस पक्ष में के चार है अब हम यहां पर ध्यान से देखेंगे ये जो टेबिल है यहां पर लोहा आईरन अभिकारक पक्ष में एक उत्पाद पक्ष में तीन पर्माणूं हाईड्रोजन अभिकारक में दो और ये दो संतुलित है ऑकसिजन एक और उत्पाद में चार अब इसको हम संतुलित करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे जो हमारा समी करण है जिसमें जो योगिक और जो भी तत्व भाग ले रहे हैं हम इनके सूत्र में कोई भी परिवर्तन नहीं करेंगे तो हम इनको सबसे पहले एक बॉक्स बनाकर इनको हम क्या कर लेते हैं खेर लेते हैं देखिए जैसा आपको दिखाया जा रहा है ये अब हमें जो भी परिवर्तन करना है हम सिर्फ बाहर करेंगे सामने लिखकर अब हम संतुलित करने का प्रयास कर रहे हैं जैसे एफी यहां उत्पात में तीन है तो अधिक्तम संख्या से इस अभिकारक पक्ष में इसका गुणा करेंगे तो ये तीन दोनों पक्ष में तीन आ गया इसी प्रकार हाइड्रोजन बराबर है ऑक्सिजन यहां उत्पात पक्ष में चार है तो अभिकारक पक्ष में भी हम चार का गुणा करेंगे इस प्रकार यहां पर देखिए सभी अभिकारक और उत्पा अब यहाँ पर हाइड्रोजन आठ हो गया है, तो हम यहाँ पर भी इसका यह चार से मल्टिप्लाई करेंगे, तो यह आठ हो गया है, आप देख रहे हैं कि दोनों पक्ष में परवाणों की संख्या बराबर हो गया है, अब यह कहलाता है संतुलित रासायनिक समी करण अब हम आगे चलते हैं देनिक जीवन में जो रासायनिक अभी करिया होती हैं, इनके बहुत से प्रकार हैं, जैसे कि संयोजन करिया, संयोजन जैसे कि आपको नाम से समझ में आ रहा है कि जुड़ना दो या दो से अधिक पधार्त चुड़कर कोई भी नया पधार्त वो है संयोजन अभी करिया, जैसे कोईले का दहन, कोईले का संकेत है कारवन प्लस ओटू इस इक्वल टू सी ओटू, आप यहां देख रहे हैं कि दो अभी कारवन और ओक्सिजन, यहां दो हैं, दो के बीच में हम एक धन का चिन्ने लगा देते हैं, यदि तीन होते हैं, तो हम एक प्लस करके और भी जोड सकते थे, इस इक्वल टू सी ओटू, यहां पर एकल उत्पाद बन रहा है, कारवन डायाउकसाइड, गैस उत्पन हो रही है, तो इसको हम कहेंगे सैयोजन अभी क्रिया, यह भी हमाई दैनिक जीवन में क्रिया होती है, फिर है जल निर्माण, S2 प्लस O2 is equal to S2, हाइट्रोजन और ऑक्सिजन मिलकर पानी का निर्माण करते हैं, इसके बाद अगली क्रिया है वियोजन अभी क्रिया, यह सैयोजन क्रिया के बिलकुल अपोजिट है, यहाँ पर दो अभी कारक मिलकर एक बनाते हैं, यहाँ एक अभी कर्मक तूटकर दो या दो से अधिक भागों में बट जाता है, देखिए यह जो वियोजन अभी क्रिया जैसे एक अ पधार्त है, यह बात में राजसाहनिक अभी क्रिया के बाद B और C दो भागों में विभक्त हो गया है, वियोजन क्रिया कई प्रकारकी होती है, उश्मी वियोजन, विद्द वियोजन, प्रकाशिव,